गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम मलिक मोहम्मद जायसी के प्रसिद्ध महाकाव्य पद्मावत के बारे में बातचीत करेंगे। समुद्र तट पर उसे समुद्र भिक्षुक के रूप में मिलता है। वह राजा रत्नसेन से दान माँगता है, लेकिन लोभवश राजा उसे कुछ भी नहीं देता। जहाज़ पर चढ़कर राजा जब आधे समुद्र में आता है, तब प्रचंड वायु वेग से उसका जहाज़ लंका की ओर बह जाता है। वहाँ विभीषण का एक केवट मछली मार रहा था। उसने राजा को भरमाने का प्रयास किया। राजा को अपनी बातों में उलझा करके वह जहाज़ को एक भयंकर समुद्र में ले चला। वहाँ पहुंचकर जहाज़ डूबने लगता है और राजा रत्नसेन बहुत घबरा जाता है। इसी बीच में एक पक्षी आकर उस दुष्ट व्यक्ति को ले उड़ जाता है। राजा का जहाज़ फट जाता है। अब राजा रत्नसेन एक और बह जाता है और रानी पद्मावती दूसरी ओर। पद्मावती बहते बहते एक तट पर जा लगती है। पास ही में समुद्र की कन्या लक्ष्मी खेल रही थी। वह पद्मावती को बचा लेती है। वह उसे अपने घर ले जाती है और आदर से अपने यहाँ रखती है। इधर राजा बहते बहते एक दूसरे निर्जन तट पर पहुँच जाता है। वहाँ पहुंचकर वह विलाप करने लगता है। अंत में दुखी होकर वह आत्महत्या करने के लिए तैयार होता है। उसके ऐसा करते ही, उसके आत्महत्या करने के लिए उसे उद्धत होते देख समुद्र ब्राह्मण का रूप धरकर उसे रोकने के लिए उसके पास आता है और उसे लेकर पद्मावती के पास पहुँचता है। राजा जिस समय पद्मावती के पास पहुँचता है, उस समय लक्ष्मी उसकी परीक्षा लेने को मार्ग में उसे मिलती है। वह अपने सौंदर्य से राजा को भरमाने का प्रयास करती है, पर राजा रत्नसेन सच्चा प्रेमी था, इसलिए अंत में प्रसन्न होकर लक्ष्मी उसे पद्मावती से मिला देती है। समुद्र की कृपा से राजा को उसके अन्य साथी भी मिल जाते हैं और वह सबको साथ लेकर चित्तौड़ की ओर चल देता है। चलते समय समुद्र उसे अमृत, हंस, राजलक्ष्मी और पारस पत्थर उपहार में देता है। सब कुछ लेकर रत्नसेन चित्तौड़ पहुँचता है और पद्मावती तथा नागमती के साथ सुख से रहने लगता है। नागमती से नागसेन और पद्मावती से उसे कमल सेन नामक पुत्र प्राप्त होते हैं।
रत्नसेन की सभा में राघव चेतन नामक एक पंडित था, जिसने यक्षिणी को सिद्ध किया था। एक दिन रत्नसेन ने पूछा, दूज कब है? राघव के मुँह से निकल पड़ा, आज। अन्य लोगों ने कहा, आज नहीं हो सकती है, कल है। राघव अपनी बात पर अड़ गया। उसने यक्षिणी के प्रभाव से उस दिन दूज दिखा दी। अंत में जब दूसरे दिन बात खुली तो राजा रत्नसेन अत्यंत क्रोधित होते हैं और राघव को देश निकाला दे देते हैं। उसके निर्वासन की खबर सुनकर पद्मावती अत्यंत चिंतित होती हैं। वह राघव को बुलाती है और उसे दान देकर प्रसन्न करने का प्रयास करती है। रानी अपने हाथ का एक कंकण उसे दान में देती है। जो राघव है, वह रत्नसेन से प्रतिशोध लेना चाहता है और इसीलिए वह सीधा दिल्ली पहुँचता है। वहाँ वह दिल्ली पहुंचकर सुल्तान अलाउद्दीन से पद्मिनी के सौंदर्य का सारा हाल वर्णित कर देता है। अलाउद्दीन पद्मावती की सुंदरता का समाचार सुनकर उस पर मुग्ध हो जाता है और उसको पाने के लिए वह चित्तौड़ पर चढ़ाई करने का निश्चय करता है। उसने सरजा नामक दूत को चित्तौड़ भेजा और ये खबर भिजवाई कि राजा रत्नसेन उसे पद्मावती दे दे। राजा ये सुनकर बड़ा क्रोधित होता है। उसने दूत को कहा कि उसके जीते जी ये नहीं हो सकता। अंत में अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ पर चढ़ाई कर देता है। आठ वर्ष तक जो मुस्लिम हैं वो चित्तौड़ को घिरे रहते हैं, पर सफल नहीं होते। अंत में सुल्तान एक चाल चलता है। वह प्रकट में राजा रतन सेन से मित्रता करता है और चित्तौड़ में राजा रत्नसेन उसे भोजन पर आमंत्रित करते हैं। रत्नसेन के यहाँ गोरा बादल नामक दो वीर थे। वे अलाउद्दीन के इस कपट को समझ जाते हैं। वे राजा को सावधान करते हैं, पर राजा उनकी एक भी बात नहीं सुनता। चित्तौड़ में कई दिन तक सुल्तान की आवभगत होती रही। एक दिन सुल्तान राजा के साथ शतरंज खेलने लगता है। संयोग से पद्मावती ऊपर झरोके पर बैठकर उनका एक खेल देख रही थी। बादशाह ने उसका प्रतिबिंब दीवार पर लगे दर्पण में देखा। उसे देखकर वह मुग्ध हो गया और उसे मूर्छा आ गई। राघव उसे बताता है कि वही पद्मावती थी। अंत में वह बादशाह से विदा लेता है और राजा रत्नसेन उसे पहुँचाने दुर्ग के बाहर तक जाते हैं। गढ़ से बाहर होते ही राजा सुल्तान के सिपाहियों द्वारा पकड़ लिए जाते हैं और बंदी करके राजा रत्नसेन को दिल्ली भेज दिया जाता है। कारागार में उसे अनेक तकलीफ़ें दी जाती हैं। इधर चित्तौड़ में हाहाकार मच जाता है। दोनों रानियाँ सती होने को तैयार हो जाती हैं। गोरा बादल पद्मावती के कहने पर पद्मावती की सहायता करने के लिए तत्पर होते हैं। सुल्तान के यहाँ दिल्ली में चित्तौड़ से सोलह सौ पालकियों पर चढ़कर सिपाही पहुँचते हैं। बादशाह से कहा जाता है कि पद्मावती आपकी सेवा में आई है, लेकिन वह एक बार राजा रत्नसेन से मिलना चाहती है। फिर वह आप ही के महल में रहेगी। बादशाह सहर्ष इस बात को स्वीकार कर लेता है और उसे राजा रत्नसेन से मिलने की अनुमति दे देता है। रत्नसेन के बंदी गृह में वह पालकी पहुंचाई जाती है, जिसमें एक लोहार बैठा रहता है। कारागार में जैसे ही पालकी पहुँचती है, वह लोहार राजा की बेड़ियों को तुरंत काट देता है और राजा राजपूत सैनिकों की सहायता से घोड़े पर सवार होकर वहाँ से निकल जाता है। अन्य जो सिपाही थे वो उसके साथ हो लेते हैं। लेकिन इसी समय शाही सेना को भी इस बात की भनक लग जाती है। राजपूतों में और मुसलमान सेना में युद्ध होता है। राजा रत्नसेन चित्तौड़ पहुँच जाते हैं। जब वे चित्तौड़ पहुँचते हैं तो वे पड़ोसी राजा देवपाल के बारे में सुनते हैं, जो पद्मावती को प्राप्त करना चाहता था और राजा की अनुपस्थिति में पद्मावती को बहकाने के लिए जिसने एक दूती भेजी थी। रत्नसेन क्रोध से लाल हो जाता है और देवपाल से लड़ने को तत्पर हो उठता है। दोनों राजाओं में युद्ध होता है। इस युद्ध में देवपाल मारा जाता है और युद्ध में रत्नसेन भी अत्यंत घायल हो जाता है। राजा रत्नसेन की मृत्यु हो जाती है, लेकिन मरते समय वे चित्तौड़ की रक्षा का भार बादल पर सौंप जाते हैं। रत्नसेन के शव को लेकर उसकी दोनों रानियाँ नागमती और पद्मावती सती हो जाती हैं। उनके सती होने के पश्चात मुस्लिम शाही सेना चित्तौड़ पहुँचती है।
अलाउद्दीन तक रानी पद्मिनी के सती होने का समाचार पहुँचता है और अलाउद्दीन सिर्फ़ पछता कर रह जाता है। पद्मावती की ये जो कथा है, इसका आधार ऐतिहासिक है, लेकिन बहुत थोड़े अंशों में। ज़्यादातर इसमें कल्पना का समावेश है, लेकिन इसमें इतिहास कितना है और कल्पना कितनी है, इस बात पर फिर हम कभी बाद में चर्चा करेंगे। आज यहीं तक।